हेलो Dosto Aaj ke es video me हम लोग सीखेंगे कि जो basic math का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, 7 केला का मूल्य 84 रुपये है तो 15 केला का मूल्य कितना होगा। देखिए इसको निकालना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दिया हुआ है 7 केला का मूल्य, वह देखिए है 84 रुपये। इसको देखिए हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में 15 केला का मूल्य को निकालना है। देखिए हम लोग सबसे पहले एक केला का मूल्य को निकालेंगे। देखिए एक केला का मूल्य को निकालने के लिए हम लोग 84 में 7 से भाग को लगाएंगे। 84 को लिखेंगे बटा के ऊपर और 7 को लिखेंगे नीचे। 7 से 84 को काटे, यह कटेगा 12 बार में। यानी देखिए एक केला का जो दाम होगा वह हो जाएगा 12 रुपये। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में 15 केला का मूल्य को निकालना है। तो देखिए इसका मूल्य को निकालने के लिए जो एक केला का मूल्य आया है इसमें हम लोग 15 से गुना को करेंगे। देखिए 15 से गुना 2 में करें, यह होगा 30 का 0, 3 हो जाएगा हासिल। 15 से गुना 1 में करें, यह रहेगा 15, 3 था हासिल तो यह हो जाएगा 18। यानी देखिए 15 केला का मूल्य कितना होगा, वह हो जाएगा 180 रुपये। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरा प्रश्न है, एक दर्जन केला का मूल्य 72 रुपये है तो 3 केला का मूल्य कितना होगा। देखिए यहाँ पर सबसे पहले दिया हुआ है एक दर्जन केला का मूल्य, यहाँ पर देखिए है 72 रुपये। इसको देखिए हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। देखिए एक दर्जन का मतलब होता है इसमें जो देखिए केला का संख्या होगा वह होगा 12। यानी देखिए 12 केला का जो मूल्य है वह है 72 रुपये। देखिए हम लोग सबसे पहले एक केला का मूल्य को निकालेंगे। देखिए इसका मूल्य को निकालने के लिए हम लोग देखिए 72 में 12 से भाग को लगाएंगे। देखिए 12 से 72 को काटे, यह कटेगा 6 बार में। यानी देखिए एक केला का जो मूल्य होगा वह हो जाएगा 6 रुपये। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में 3 केला का मूल्य को निकालना है।
तो यहाँ पर देखिए हम लोग लिखेंगे तीन केला बराबर, यहाँ पर देखिए जो एक केला का मूल्य है इसमें हम लोग तीन से गुना को करेंगे, छः से गुना तीन में करें यह हो जाएगा अठारह रुपये। यानी देखिए एक दर्जन केला का मूल्य अगर बहत्तर रुपये है तो तीन केला का मूल्य कितना होगा, वह हो जाएगा अठारह रुपये। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो basic math का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।